हमारा अगला क्वेश्चन है two men and three women finish 25 percent of the work in four days while six men and 40 women can finish the whole work in five days. In how many days will 20 women finish it? तो हमारा क्वेश्चन बोल रहा है कि दो आदमी और तीन औरतें 25 परसेंट काम को चार दिनों में पूरा करते हैं, जबकि छः आदमी और चौदह औरतें पूरे काम को पाँच दिनों में पूरा करते हैं। तो हमसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि 20 औरतें उसी काम को कितने दिनों में फिनिश कर लेंगी। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें एक फॉर्मूले का यूज करेंगे जो कि है M one into D one equals to M two into D two. तो यहाँ से एम वन में हमारे पास कितने लोग हैं, two man and three women, तो वो हमने यहाँ पर लिखा two man plus three women into D one की वैल्यू क्या हो जाएगी, ये लोग 25 परसेंट काम को चार दिनों में कर रहे हैं, तो 100 परसेंट काम को कितने दिनों में कर रहे होंगे, 16 दिनों में। कैसे आया, इधर चार से मल्टीप्लाई कर दीजिए और इधर भी चार से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो इधर 100 परसेंट आ जाएगा और इधर 16 आ जाएगा। दैट मीन्स क्या है कि ये लोग 100 परसेंट काम को 16 दिनों में कंप्लीट कर लेंगे। तो यहाँ से डी वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, 16 इक्वल्स टू एम टू में हमारे पास कितने लोग हैं, 6 मैन एंड 14 वुमेन, तो वो हमने यहाँ पे लिखा 6 मैन प्लस 14 वुमेन, और ये लोग काम को कितने दिनों में कंप्लीट कर रहे हैं, 5 दिनों में, तो डी टू की वैल्यू क्या हो जाएगी, 5। तो अब हम इस 16 से इस ब्रैकेट के अंदर मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आ जाएगा 32 man plus 48 women equals to इस 5 से इस ब्रैकेट के अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा 30 मैन प्लस 70 वुमेन, और यहाँ से ये 32 मैन और इस 30 मैन को इस साइड लाएंगे तो ये माइनस थर्टी मैन आ जाएगा इक्वल्स टू 70 वुमेन, और यहाँ से 48 वुमेन को इस साइड लाएंगे तो ये माइनस फोर्टी एट वुमेन हो जाएगा। तो 32 मैन में से 30 मैन को माइनस करेंगे तो 2 मैन आएगा इक्वल्स टू 70 वुमेन में से 48 वुमेन को माइनस करेंगे तो 22 वुमेन आएंगी। यहाँ से इस 2 से इस 22 में डिवाइड करेंगे तो 11 टाइम जाएगा। तो यहाँ से हमें मैन एंड वुमेन का रेशियो पता चल गया जो कि है 11 बाई वन। अब क्वेश्चन हमसे पूछ रखा है कि ये 20 औरतें जो हैं सेम काम को कितने दिनों में कंप्लीट कर लेंगी। तो हम मान लेते हैं कि ये 20 जो औरतें हैं आ, काम को डी दिनों में कंप्लीट कर लेती हैं, तो इन 20 औरतों का डी दिनों में टोटल काम कितना हो जाएगा, 20 वुमेन इंटू डी इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग। और ये वर्क डन जो है इन वर्क डन के बराबर होगा क्योंकि काम जो है हमारा सेम है, तो हम इनमें से कोई भी एक वर्क डन को ले सकते हैं, हम इस वर्क डन को भी ले सकते हैं और इस वर्क डन को भी ले सकते हैं। मैंने लेफ्ट हैंड साइड वाले वर्क डन को ले रखा है, तो यहाँ से equals to two man plus three women into sixteen, और हमें मैन एंड वुमेन का रेशियो पता है, बस ये वैल्यू अगर हम यहाँ पे पुट कर दें तो डी की वैल्यू निकल आएगी। तो नेक्स्ट स्टेप में हमने वही किया है, तो यहाँ से 20 इंटू वुमेन की वैल्यू 1 थी तो वो हमने यहाँ पे पुट किया into D equals to टू इंटू मैन की वैल्यू इलेवन है तो वो हमने यहाँ पे पुट किया, प्लस थ्री इंटू वुमेन की वैल्यू वन थी तो वो हमने यहाँ पे पुट किया इंटू सिक्सटीन। तो यहाँ से twenty into one twenty into D equals to twenty two plus three it become twenty five, तो ट्वेंटी फाइव इंटू सिक्सटीन, तो इस सिक्सटीन में फोर से डिवाइड करेंगे तो फोर टाइम्स जाएगा और ट्वेंटी में फोर से डिवाइड करेंगे तो फाइव टाइम्स जाएगा और इस फाइव से इस ट्वेंटी फाइव में डिवाइड करेंगे तो फाइव टाइम्स जाएगा और इस फाइव से इस फोर में मल्टीप्लाई करेंगे तो डी की वैल्यू ट्वेंटी आएगी। दैट मीन्स क्या कि इस ट्वेंटी वुमेन को आ, काम को कंप्लीट करने में टोटल ट्वेंटी डेज लगेंगे और यही हमारा आंसर है। So our answer will be option number A which is twenty days. इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग आपको कोई भी डाउट हो या फिर कोई भी टर्म समझ में ना आया हो तो प्लीज़ कमेंट करना ना भूलें। मैं कोशिश करूंगा कि आपके कमेंट का रिप्लाई दे सकूं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।